जब भारत ने बनाया पाकिस्तान को बेवकूफ, वो भी एक बार नहीं दो दो बार। दरअसल ये बात है 1971 के भारत पाकिस्तान युद्ध की, जब 3 दिसंबर को पाकिस्तानी फाइटर जेट्स ताजमहल को तबाह करने की मंशा से आगरा पहुंच गए। पर ऐसा करके उनका तेल और नींद दोनों हराम हुए, क्योंकि उन जंगी जहाजों के पायलट्स को ताजमहल दिखा ही नहीं। और दिखता भी कैसे, क्योंकि भारत के जुगाड़ू लोगों ने युद्ध के दौरान पंद्रह दिनों के लिए ताजमहल को हरे कपड़े से ढक दिया, जो ऊपर से देखने में घास की तरह लगता था। अब खाली घास पर अटैक करके अपना गोला बारूद कौन ही खत्म करना चाहेगा, इसलिए पाकिस्तान को निराश होकर लौटना पड़ा। लेकिन अगले ही दिन यानी 4 दिसंबर को वो फिर वापस आया, पर इस बार वो पानी के रास्ते आया और लेकर आया अपना सबसे खतरनाक पनडुब्बा, जिसका नाम था पीएनएस गाजी। और उनका मकसद साफ था कि भारत के आईएनएस विक्रांत की धज्जियां उड़ानी है। पर पीएनएस गाजी का तोड़ सिर्फ भारत के आईएनएस राजपूत के पास था, जिसके इंजन में खराबी होने के कारण वो विशाखापट्टनम था। पर भारतीयों ने फिर से दिमाग घुमाया और ये अफवाह फैला दी कि विक्रांत विशाखापट्टनम जा रहा है, जिसके बाद पीएनएस गाजी भी विशाखापट्टनम पहुंच गया और वहां पर बैठे थे हमारे राजपूत अंकल।